नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है सी adarsh joshi और मैं आ गया हूँ आपके सामने एक ज़बरदस्त माइंड ब्लोइंग रिवीजन लेकर। अगर अभी तक आप लोगों ने मिशन सक्सेस बैच के बारे में नहीं देखा, नहीं जाना, नहीं सुना तो बेटा जल्दी से चेकआउट कर लेना। ये है मिशन सक्सेस बैच के डिटेल्स। मिशन सक्सेस बैच में पूरा बाहुबली टीम आपके सामने आता है एक ज़बरदस्त प्लान के साथ और आपको पढ़ाएगा, बहुत अच्छे से रेडी करेगा आपके अपने गोल के लिए दिसंबर 21 के लिए। आपको बस यूज़ करना है सी आदर्श और लेना है प्लस, उसके अंदर आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। मिशन सक्सेस बैच में मैं कुछ इस तरह से पढ़ा चुका हूँ अभी तक, अगर आप लोग चाहे तो इसको आप फॉलो कर सकते हैं और ये पूरा कोर्स आप भी कंप्लीट कर सकते हो। ऑल्सो हमारे जो टेस्ट जो मैंने लिए वो भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, टेस्ट भी आप देख सकते हो, उसके आंसर्स भी आप चेकआउट कर सकते हो। तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है C adarsh joshi. I am a chartered accountant by profession and a professor by passion. I have fabulous and wonderful grip on law. That's the reason I've been teaching law and BCR from so many years now. I've uploaded nearly 600 plus videos on various different YouTube channels and Unacademy Learning App combined. So please take out time and check out all those videos that I've uploaded till date, and you'll find some awesome, amazing videos to help you guys in your preparations. दोस्तों टेलीग्राम चैनल भी है हमारा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, इसको भी आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे live classes, weekly test, structure course, unlimited access. अगर आप आइकॉनिक में देखते हो तो आइकॉनिक में personalise guidance, study planner, test analysis, expert guidelines और स्टडी मटेरियल भी आपको मिलेगा। Uh, इसके अलावा you know you have options like 3 month, 6 month, 12 month, 24 month to select from in plus, and you can use the others to get that you know to to get that additional 10% discount. और आपके पास आइकॉनिक में 6 month, 12 month, 24 month and यहाँ पर भी आप 10% ऑफ ले सकते हैं by using the referral code C R. आज हम आ चुके हैं companies act 2013 में। ये बहुत ही क्रूशियल और इंपॉर्टेंट चैप्टर था जो हमने अभी अभी कंप्लीट किया है और इसके पूरे के पूरे पार्ट, एक एक पार्ट में हमने बहुत डिटेल में पढ़ के हमने इसको कंप्लीट किया है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम उसको थोड़ा डिटेल में रिवाइज करेंगे ताकि वो चैप्टर हमेशा हमेशा के लिए हमारे जहन में बैठ जाए। तो दोस्तों Companies Act की शुरुआत हमारे देश में कैसे हुई थी, तो Companies Act 1850 ये पहला हमारा Companies Act बना था, which was entirely based on the English Companies Act 1844। तो उसमें सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट बाहर आया था। इसके बाद धीरे धीरे नए नए Companies Act आते रहे, आते गए, इंग्लिश Companies Act चेंज होते गए और अकॉर्डिंगली हमारे इंडिया में भी Companies Act चेंज होते रहे, आपके सामने नजर आ रहा है आपको। पोस्ट इंडिपेंडेंस Companies Act 1956 आया, which was based on English Companies Act 1948 and basically it was the last Companies Act in India जो इंग्लिश लॉ पे बेस्ड था। Because Companies Act 1956 में कई दफा अमेंडमेंट आई और उसके बाद सीधा 1956 के बाद जब नया Companies Act आया वो था सन 2013, यानी Companies Act 1956 के बाद पहला जो चेंज हुआ वो था बड़ा चेंज, नया एक्ट आया वो था Companies Act 2013, इमेजिन। और ये हमारे देश का पहला Companies Act था जो कि ब्रिटिश लॉ पे नहीं, हमारे इंडस्ट्री पे और हमारे पुराने Companies Act पे बेस्ड था। तो चलिए उसको पढ़ते हैं। Why was there a need of company? मैंने आपको बताया सोल प्रोप्राइटरशिप में सिर्फ एक बंदा बिजनेस कर सकता है, पार्टनरशिप में दो से ज्यादा बंदे बिजनेस कर सकते हैं और कंपनीज में भी दो से ज्यादा बंदे बिजनेस कर सकते हैं। या अगर एक पर्सन है तो उसके लिए भी वन पर्सन कंपनी का ऑप्शन है।
लेकिन इन सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप में आपकी लाइबिलिटी हमेशा अनलिमिटेड होती है, मतलब आपके पर्सनल असेट्स बेचे जा सकते हैं, आपके पर्सनल असेट कॉन्फिस्केट किए जा सकते हैं। मगर कंपनी के केस में वहाँ पर एक लिमिटेड लाइबिलिटी का कंसेप्ट होता है, इसलिए कंपनी के केस में आपकी पर्सनल असेट कभी भी लाइबल नहीं रहेगी फॉर कंपनीज लॉसेस। अब ये यहाँ हम लोग देखते हैं कि क्या-क्या हम लोगों ने पढ़ा। अभी हम लोगों ने कंपनी के फीचर्स पढ़े, कॉर्पोरेट विल थियरी पढ़ा, फिर इनकॉर्पोरेशन करने का प्रोसेस जाना, फिर शेयर कैपिटल क्या होता है, टाइप्स ऑफ शेयर्स देखा, फिर मेमोरेंडम क्या होता है, आर्टिकल क्या होता है, और उसके बाद हमने कुछ डॉक्ट्रिन्स भी देखा जैसे अल्ट्रावायर्स, कंस्ट्रक्टिव नोटिस और इंडोर मैनेजमेंट और उनके कुछ एक्सेप्शंस। तो ये पूरा कोर्स इतना ही है आपके सिलेबस में इन CA Foundation. देन होता क्या है, वैसे देखा जाए तो Companies Act में 470 सेक्शन है और ये अलग-अलग चैप्टर्स यानी डिवाइडेड इन 29 डिफरेंट चैप्टर्स, और ये 470 सेक्शन में से अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सेक्शन 1 से 148 तक आपके सीए इंटर के सिलेबस में है और 149 से 470 तक आपके सीए फाइनल के सिलेबस में। तो सर फिर हमारे पास CA Foundation में क्या है? आपके पास CA Foundation में सिर्फ फाउंडेशन है, एक बेस क्रिएट कर रहे हैं हम लोग Companies Act का। तो दोस्तों Companies Act अप्लाई किस पे होता है? सेक्शन नंबर 1 बोलता है that Companies Act applies on all the companies incorporated under this act और under any previous law, insurance company, banking company, electricity company, other company governed by special act and body corporate as stated by central government. अब लेकिन एक बात याद रखना, अगर आप इंश्योरेंस कंपनी, बैंकिंग कंपनी और इलेक्ट्रिसिटी कंपनी को Companies Act अप्लाई कर रहे हो तो अगर उनके, उनके खुद के स्पेसिफिक एक्ट्स है, फॉर एग्जांपल इंश्योरेंस एक्ट 1938, IRDA 1999, बैंकिंग के लिए B R A, B R A banking regulation act 1949, electricity के लिए भी इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003। अगर आपके स्पेसिफिक एक्ट में कुछ लिखा है और वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है Companies Act से, तो आपके स्पेसिफिक एक्ट को सुना जाएगा, Companies Act को नहीं माना जाएगा। नहीं, your, your individual act will override Companies Act. फिर आते हैं कंपनी का मतलब क्या है। सर अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग कहा है, बट हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि भाई Companies Act खुद अपने बारे में क्या कहता है। सेक्शन 2 क्लॉज 20 कहता है that a company means a company incorporated under this act और under any previous company law. यानी कि आप Companies Act 2013 हो या 1956 हो या 1850 हो, आप कभी भी बने हो, लेकिन अगर आप इंडिया में Companies Act के अंडर बने हो, वो चाहे करंट हो या प्रीवियस हो, तो आपको हम कंपनी कहेंगे। ना जैसे ही आप कंपनी बनते हो ना, आपको बहुत सारे आपके, अ, बोलते हैं ना फीचर्स सामने निकल के आते हैं। सबसे पहला फीचर था separate legal entity. Now what exactly do you mean by separate legal entity? ये कहता है कि भाई जब कंपनी रजिस्टर की जाती है तो कंपनी को एक लीगल पर्सनैलिटी दी जाती है और वो सेपरेट एंड डिस्टिंक्ट होती है from the person who are making the company. आप उस कंपनी को ऑलमोस्ट सेम राइट देते हो जैसे एक ह्यूमन बीइंग को राइट होता है। यानी कि, यानी कि वो कंपनी अपने खुद के नाम पे प्रॉपर्टी ले सकती है, खुद का बैंक अकाउंट बना सकती है, ले, लोन रेज कर सकती है, लाइबिलिटीज इनकर कर सकती है, लोगों से कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है, कुछ खरीद सकती है, कुछ बेच सकती है, सर्विस ले सकती है, सर्विस दे सकती है, केस फाइल कर सकती है, केस फाइल उसकी अगेंस्ट भी किया जा सकता है। तो बेसिकली आप एक अलग एंटिटी बना देते हो, इसलिए उसको बोलते हैं सेपरेट लीगल एंटिटी। यानी कि company will be different and the founders of the company, यानी कि जो सब्सक्राइबर्स होंगे, जो प्रमोटर्स होंगे, जो मेंबर्स होंगे, they will be separate and different.
In fact every member of a company can have a contract with the company as well. मतलब आप अपने खुद की कंपनी से लेन देन भी कर सकते हो because you and your company will be two different persons. ये एस्टैब्लिश होता है एक और केस से जिसका नाम है Macquarie versus Northern Assurance Company Limited. क्या हुआ था Macquarie versus Northern Assurance Company Limited में, कोई मुझे बता सकता है what happened in Macquarie versus Northern Assurance Company Limited? दोस्त Macquarie versus Northern Assurance Company Limited में 1925 का केस है। Mister Macquarie had all but one share of the company, यानी कि कंपनी के 99.9999, मतलब मैं बोल रहा हूँ all but one share company के किसके पास थे? मिस्टर मैक्यूरे के पास थे। केवल एक शेयर किसी और के पास था, बाकी सारे शेयर मैक्यूरे के पास थे। अब मिस्टर मैक्यूरे को डर लगने लगा कंपनी के, कंपनी का टिम्बर कंपनी थी, मतलब कंपनी का बहुत सारा वुड था, तो कंपनी के वुड को कुछ हो ना जाए ये डर उनको लगा रहता था। तो मिस्टर मैक्यूरे ने क्या किया, एक नॉर्दर्न एश्योरेंस कंपनी लिमिटेड से एक इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और कहा कि अगर इसके टिम्बर को कुछ होता है तो आप मुझे पे करेंगे। कंपनी ने केस मतलब इंश्योरेंस तो दे दिया, बाद में सच में कंपनी के मैक्यूरे की जो कंपनी थी उसके टिम्बर को आग लग गई। मिस्टर मैक्यूरे का इंश्योरेंस क्लेम करने, तो नॉर्दर्न एश्योरेंस कंपनी ने कहा कि यार आग लगी है कंपनी के एसेट में, आप क्यों अपना इंश्योरेंस क्लेम कर रहे हो? मिस्टर मैक्यूरे ने कहा अरे but I am the owner of the company ना, I have all but one shares of the company. नहीं नहीं वो बात सही है, बट असेट किसकी थी? कंपनी की, correct. Who was the owner of the asset? Timber किसका जला? कंपनी का। तो इंश्योरेंस किसने निकालना चाहिए था? कंपनी ने। आप क्यों निकाल रहे हो? Yours and your company are two different entities. You, your entity is different and the company's entity is different. You cannot claim a compensation for someone else's loss, and hence this insurance claim was rejected. इस केस से ये पॉइंट एकदम क्लियरली बाहर निकल के आया दैट यस कंपनी अलग है और कंपनी के फाउंडर्स अलग। और just because you are the owner of the company आपको कंपनी के असेट्स पे कोई अलग स्पेशल राइट नहीं मिलता। फिर बात करते हैं परपेचुअल सक्सेशन की। परपेचुअल सक्सेशन बोलता है that members may come and members may go but the company will remain as it is. मतलब कि भाई say for example Mister A purchase the shares of the company, उनकी डेथ हो जाती है तो उससे कंपनी के एग्जिस्टेंस में कोई फर्क नहीं पड़ता। मिस्टर ए के डेथ के बाद उनके legal representative will become the owner of the shares. In fact मैंने आपको ये बताया था कि अगर कंपनी के सारे मेंबर्स एक साथ भी मर जाते हैं ना, सारे members hundred percent all the members of the company die on the spot, तो भी कंपनी का एग्जिस्टेंस खतरे में नहीं आएगा, सारे लोगों के legal representative will take over the company, correct. So members की डेथ, मेंबर्स का इंसॉल्वेंसी कंपनी पे कोई असर नहीं करता। ये सोल प्रोप्राइटरशिप या पार्टनरशिप नहीं है, ये कंपनी है। फिर लिमिटेड लाइबिलिटी, ना depending upon what kind of a company you are, मतलब कंपनी लिमिटेड बाय शेयर या गारंटी या अनलिमिटेड, आपकी liability mostly except for unlimited company आपकी लाइबिलिटी लिमिटेड होती है। If you are a company limited by share, then आपकी लाइबिलिटी रहेगी limited to the unpaid value of share if any. If you are a company limited by guarantee, then आपकी लाइबिलिटी रहेगी up to the amount guaranteed. और अगर आप अनलिमिटेड कंपनी के पार्ट हो तो आपकी लाइबिलिटी रहेगी अनलिमिटेड। अब sir company limited by guarantee और अनलिमिटेड कंपनी में भी having share capital not having share capital हो सकता है। तो company limited by guarantee having share capital, इनकी लाइबिलिटी रहेगी unpaid value of share plus amount of guarantee, और अगर शेयर कैपिटल नहीं है तो डायरेक्ट अमाउंट ऑफ गारंटी। और unlimited company having share capital का वैल्यू रहेगा amount unpaid on unpaid value of share plus unlimited, और अगर शेयर नहीं है तो डायरेक्टली अनलिमिटेड। तो अल्टीमेटली अनलिमिटेड कंपनी की लाइबिलिटी अनलिमिटेड ही होती है। फिर आता है artificial legal person. Every company is an artificial legal person, मतलब बेसिकली इनका नेचुरल बर्थ नहीं होता है ना, इनके कोई नेचुरल मम्मी पापा नहीं है बेटा, ये लॉ से बने और law alone can kill the company ना। क्योंकि एक कंपनी आपको अपने सेपरेट लीगल एंटिटी भी कहा है, एट द सेम टाइम आप उसको एक नेचुरल पर्सन की तरह ऑलमोस्ट सारे पावर दे रहे हो, बट क्योंकि ये नेचुरल पर्सन नहीं, इसलिए आप इसको आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन या आर्टिफिशियल लीगल पर्सन कहते हैं, because there are certain exceptions to this rights. A company can not be sent to jail, company can not take an oath, can not marry, can not practice a learned profession, can not get divorced. Why? Because ये सारी चीजें एक नेचुरल पर्सन कर सकता है, आर्टिफिशियल पर्सन नहीं। तो सर फिर अगर कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट करना है तो कैसे करे? तो कंपनी अपने एजेंट से कॉन्ट्रैक्ट करती है, उनके एजेंट होते हैं कोई ह्यूमन एजेंसी, वो है डायरेक्टर्स। याद रखना डायरेक्टर्स कौन होते हैं? They control, they control the internal affairs of the company, they are the agents of the company, not that of the members thereof. Directors are not the agents of the members, they are the agents of the company. फिर आया कॉमन सील। सर जिस तरह आपको अगर आज कोई यू नो एग्रीमेंट करना है, कुछ ट्रांजैक्शन करना है, तो आपको क्या करना होता है, आपको साइन करना होता है उस उसके डॉक्यूमेंट्स पे, करेक्ट, तभी वो फाइनलाइज होता है। कंपनी कैसे साइन करे, बड़ा प्रॉब्लम था। तो उन्होंने क्या किया, एक नया कंसेप्ट निकाला कि भाई कंपनी साइन नहीं कर सकता तो क्या ऑफिशियल स्टैम्प तो बना सकते हैं हम, जो उनके डायरेक्टर यूज करे, उसको बना था कॉमन सील। और ये कई बाबा आदम के ज़माने से चल रहा था, ये एक्चुअली बाबा आदम के ज़माने की चीज़ें है, ये आ, पता नहीं कब से चल रहा था कॉमन सील, यानी बोलते ना कि राजा महाराजाओं के टाइम का ये नाटक था।
Companies Act में एक अमेंडमेंट आया 2015 में और उसके बाद कॉमन सील को ऑप्शनल कर दिया गया, saying that this are relic of the past. ये पास्ट के रेलिक है, अब इसको आज की डेट में इसका यूज करना कोई सेंसिबल नहीं है। तो आज की डेट में लॉ ये कहता है कि अगर आपकी कंपनी चाहे तो कॉमन सील रख सकती है और अगर ना चाहे तो नहीं भी रख सकती। If you have a common seal, apply common seal for authenticating document. If you don't have a common seal, then any two directors can sign the documents to authenticate. But if your company has a company secretary, then the company secretary along with any one director of the company will have to sign the documents to authentic, authenticate the. फिर आता है एक जबरदस्त एक बोलते हैं ना फीचर प्लस कंसेप्ट, उसको बोला जाता है कॉर्पोरेट विल थियरी, और ये एग्जामिनर फेवरेट है, तो जरा ध्यान से सुनो। Corporate will theory refers to a legal concept whereby company is identified separately from the members of the company, just like in separate legal entity. Separate legal entity में आप कहते थे दैट कंपनी अलग, मेंबर्स अलग, कंपनी की एसेट सिर्फ कंपनी की है और मेंबर्स की एसेट सिर्फ मेंबर्स की है। कॉर्पोरेट विल थियरी इसको और एक स्टेप आगे ले जाता है और कहता है कि कंपनी की लाइबिलिटी भी कंपनी की है और मेंबर्स की लाइबिलिटी मेंबर्स की। मतलब, मतलब जिस तरह कंपनी की शेयर्स होने से या कंपनी के मेंबर बन जाने से कंपनी के असेट्स पे आपका कोई राइट नहीं होता, उसी तरह कंपनी के लाइबिलिटी पे भी आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। तो एक पर्दा क्रिएट हो जाता है, एक व्हील क्रिएट हो जाता है, एक, एक बोलते हैं ना, एक, एक कवच, एक कवच आ जाता है, एक शेल बन जाता है, जिससे कंपनी के मेंबर्स को कंपनी की लाइबिलिटी से बचाया जा सकता है। और ये केस बहुत अच्छे से समझ में आया था Salmon versus Salmon and company limited में, जिसमें मिस्टर सेलमन ने अपना पूरा बिजनेस 38,782 पाउंड्स में एक कंपनी को बेच दिया जिसका नाम था सेलमन एंड कंपनी लिमिटेड। इसके बदले उसने सेलमन एंड कंपनी लिमिटेड से 20,000 शेयर्स लिए ऑफ 1 पाउंड ईच और 10,000 पाउंड का एक बॉन्ड लिया, डिबेंचर लिया, जो सिक्योर्ड था against the asset of the company. और जो बैलेंस बचा था, यानी कि आ, कितना बचा था बैलेंस, 8782 पाउंड्स, ये उन्होंने कैश में ले लिया। अब ये कंपनी के मतलब मेंबर्स थे खुद मिस्टर सेलमन, उनके वाइफ, उनके बेटे और उनकी बेटियां, ठीक है, उनके कुछ 4 बेटे 3 बेटे ऐसा कुछ था, 4 बेटे 2 बेटे ऐसा कुछ था, आ, ये लोग भी थे, ठीक है। तो आ, मतलब ये 4 बेटे और इन लोगों ने मिलके एक आ, मतलब डॉटर और 4 सन ने मिलके ये कंपनी बनाई। तो मिस्टर सेलमन, मिसेस सेलमन, उनके 4 बेटे और एक बेटी। अब हुआ क्या, पहले तो कंपनी अच्छे से चल रही थी, बाद में कुछ ट्रेड डिप्रेशन की वजह से कंपनी लिक्विडेट हो गई। कंपनी लिक्विडेट हो गई तो कंपनी के और लिक्विडेशन रूल कहता है कि पहला प्रेफरेंस आप सिक्योर्ड क्रेडिटर्स को देंगे, सेकंड अनसिक्योर्ड क्रेडिटर को। और इस कंपनी का सिक्योर्ड क्रेडिटर था खुद मिस्टर सेलमन। कैसे? क्योंकि उनके पास सिक्योर्ड डिबेंचर्स थे। और कुछ अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स भी थे जो बाहर के लोग थे, उनके पास 7,000 पाउंड उनको कंपनी से मिलना बाकी था।
अब कंपनी ने वाइंडिंग अप चालू किया तो कंपनी के क्रेडिटर्स कंपनी को फोर्स करते हैं कि पहले आप हमको आउटसाइडर्स को पे करो, फिर आप कंपनी के डायरेक्टर को पे करना, मेंबर को पे करना। मिस्टर सेलमन चिढ़ गए। मिस्टर सेलमन ने कहा ये कैसे पॉसिबल है, मैं सिक्योर्ड क्रेडिटर हूँ, पहला प्रेफरेंस मुझे मिलना चाहिए, बाद में आपको मिलना चाहिए। ये केस बहुत आगे बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया कि सेलमन ने अपने खुद की कंपनी के ऊपर केस फाइल कर दिया और कहा कि भाई ये मेरी कंपनी है और मैं सिक्योर्ड क्रेडिटर हूँ इसका, और ये मेरे ऊपर, मतलब मुझे मेरा पैसा वापस नहीं दे रही है। लॉर्ड मैकनॉटन ने कहा कि yes, company is at law a different person from the subscriber to the memorandum, and even though कि हो सकता है कि कंपनी के इनकॉर्पोरेशन से पहले, इनकॉर्पोरेशन के बाद same hands are receiving the business profit and same hands are doing the business, but still the members and the company will be two separate persons. तो कंपनी की लायबिलिटी के लिए आप मेंबर को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि mister Salmon is a secured creditor. पहला प्रेफरेंस मिस्टर सेलमन को ही मिलेगा, पहले उनके दस हज़ार पाउंड रिपे होंगे, उसके बाद अगर पैसा बचता है तो सात हज़ार पाउंड आउटसाइडर्स के रिपे होंगे। तो it was held by not Macnaghten that Mister Salmon is correct and there is a separate legal entity and a corporate will to protect Mr. Salmon from the liability of the company. लेकिन हालांकि ये रूल हर जगह अप्लाई नहीं होता, मतलब this rule of corporate will can sometimes be lifted in you know कभी ऐसे सर्कमस्टेंसेस आ जाता है जब पब्लिक इंटरेस्ट को बचाने के चक्कर में आप इसको लिफ्ट कर देते हैं। सबसे पहला lifting of corporate will to determine the character of the company, that is to find out whether the company is a friend or the enemy. ये बहुत फ्रीक्वेंटली एग्जाम में पूछा जाता है, इसका राइटिंग प्रैक्टिस करना मत भूलिएगा। Daimler company limited versus Continental tyre and rubber company के केस में क्या हुआ था, डेमलर कंपनी वो एक जर्मन कंपनी थी, formed and incorporated in England, और Continental tyre and rubber company ये प्रॉपर इंग्लैंड की कंपनी थी। वर्ल्ड वॉर का टाइम चल रहा था और कॉन्टिनेंटल टायर ने डेमलर कंपनी से कुछ टायर्स मंगाए थे। टायर्स के ऊपर पेमेंट पेंडिंग था, तो डेमलर कंपनी ने पेमेंट मांगा, तो Continental tyre and rubber company ने पेमेंट करने से मना कर दिया, कह के कि आप हमारे दुश्मन कंट्री से बिलोंग करते हो और अगर हम आपको पेमेंट करेंगे हमारे खिलाफ इसको यूज किया जाएगा। डेमलर कंपनी नाराज हो गई, उसने केस फाइल कर दिया और कोर्ट ने हेल्ड किया कि सही बात है, डेमलर कंपनी चल, कंपनी चलाने वाले मेजोरिटी लोग जर्मन है और जर्मनी और इंग्लैंड का वॉर चल रहा है, सो एक एलियन एनिमी वाला रोल यहाँ पे आ जाता है और हम आपको ये पेमेंट नहीं करने देंगे। So Continental Tire and Rubber Company won the case. <clears throat> I am extremely sorry for this. <clears throat> मुझे पता है कि मेरे में जोश आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, ऊपर से आप ये रिकॉर्डेड देख रहे हो। I am extremely sorry but I been continuously recording a lot of videos और plus my live classes, and trust me I am not, मतलब आवाज़ गले से निकलने को तकलीफ हो रहा है अब, तो वही कारण है कि आपको मेरा आवाज़ ढंग से नहीं आ रहा है। तो extremely sorry for this, please थोड़ा एडजस्ट कर लो, ये रिवीजन आपके लिए ज़रूरी है। भले मैं उसको इंटरेस्टिंग नहीं बना पा रहा, आप मेरे साथ साथ बोल बोल कर, मेरे आगे बोल कर आप उसे इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। Second point, to protect revenue and taxes. यहाँ पर sir Branson limited versus commissioner of inland revenue, Jugilal versus commissioner of income tax और दिनशा मानेकजी पतित वाले कुछ केसेस हमने देखे थे। सर अगर आप एक कंपनी बना रहे हो only to hold your shares, ताकि कंपनी जो शेयर से डिविडेंड आता है वो आपकी इनकम में टैक्स ना हो और कंपनी के इनकम में जाए और कंपनी आपको वही अमाउंट लोन बोलकर दे दे, ताकि उस पर आपको कोई इंटरेस्ट ना भरना पड़े, कोई डिविडेंड के ऊपर टैक्स ना भरना पड़े। ऐसे टैक्स इवेजन की अगर आप प्लानिंग करने के लिए कंपनी बनाते हो तो ऐसे केस में कंपनी के जो शेल है, कंपनी का जो कॉर्पोरेट वेल है वो लिफ्ट कर दिया जाएगा और आप कंपनी का सारा प्रॉफिट आपके पर्सनल हैंड्स में टैक्सेबल कर दिया जाएगा, which has happened in Dinshaw Manekji Petit वाले केस। तो टैक्स इवेजन के लिए सरकमवेंट करने के लिए अगर आप कंपनी बना रहे हो तो corporate veil will be lifted. फिर है टू अवॉइड लीगल ऑब्लिगेशन। यहाँ पर मैं आपको workman employed at the Associated Rubber Industries Limited Bhavnagar versus the Associated Rubber Industries Limited Bhavnagar का केस बताऊंगा। सर मिस ए कंपनी ने, ए कंपनी के पास बी कंपनी के शेयर्स थे। उन्होंने क्या किया, उन उस उनके उनके यू नो कंपनी में ऐसा होता है, आपके कंपनी में ए लिमिटेड के कंपनी के पास बी लिमिटेड के शेयर्स थे, तो ये असेट साइड में ये शेयर्स यहाँ पे दिखते थे। और अगर मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखूँ तो यहाँ पे आपके ये शेयर्स के ऊपर आने वाला डिविडेंड उनके प्रॉफिट एंड लॉस में दिखता था, जिसकी वजह से उनका प्रॉफिट ऊपर चला गया। अब प्रॉफिट और इनके कंपनी का रूल था कि higher the profit higher will be the bonus payable to the employees, यानी कि एम्प्लॉयज का बोनस ये प्रॉफिट अमाउंट पे डिपेंडेंट था। तो कंपनी ने क्या दिमाग लगाया, कंपनी ने शेयर्स ट्रांसफर कर दिए एक दूसरी कंपनी को, B limited sorry C limited बनाया और ये शेयर्स उनको ट्रांसफर कर दिए। अब क्योंकि ये शेयर्स आपके बैलेंस शीट से चले गए, इसका डिविडेंड भी आपके प्रॉफिट एंड लॉस से चला गया और आपका प्रॉफिट कम हो गया, प्रॉफिट कम हो गया तो बोनस भी कम हो गया, है ना। तो उन्होंने कंपनी और ये क्या किया, ये कंपनी तो अपनी चाहिए, अब इनके पास शेयर चला गया, इनके बैलेंस शीट में आपको डिविडेंड भी दिख रहा है, यानी पैसा अपने पास ही है, बस अपना बुक से प्रॉफिट कम करके बोनस पेबल कम करवा दिया। ये आपने एक बहुत बोलते हैं ना लीगल ऑब्लिगेशन से बचने की आपने कोशिश की यहाँ पे।
आपने अपने एम्प्लॉयज़ को बेवकूफ़ बनाने की की कोशिश की है, ये हम आपको अलाउ करने नहीं देंगे। इसको बोलते हैं अवॉइड लीगल ऑब्लिगेशन। ऐसे केस में सी कंपनी का कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट कर दिया गया और इसका सारा का सारा पैसा ए लिमिटेड के हाथ में टैक्सेबल हो गया। ये पूरा डिविडेंड इसके प्रॉफिट एंड लॉस में चला गया और फिर से प्रॉफिट आपका बढ़ गया और बोनस भी आपका, मतलब वर्कमैन वॉन द केस। ठीक है, फिर आता है formation of subsidiaries to act as agent. Merchandise transport limited versus British transport commission के केस में आपने कंपनी बनाई, आपकी पेरेंट कंपनी को अलाउड नहीं है ब्रिटिश ट्रांसपोर्ट कमीशन से लाइसेंस, तो आपको लाइसेंस नहीं मिल रहा है, इसलिए आपने क्या किया, एक सब्सिडरी बनाया और उससे लाइसेंस के लिए अप्लाई किया। ब्रिटिश ट्रांसपोर्ट कमीशन ने कहा कि डज नॉट मैटर आप whether you are applying yourself और थ्रू अ कंपनी सब्सिडरी, आपको हम लाइसेंस नहीं देंगे। यहाँ पर सब्सिडरी कंपनी का कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट कर दिया गया because the other company was formed only to obtain the licence which could not have been obtained by the parent company. Then company formed for fraud or improper conduct, Guilford Motor versus Mr. Horn. Mr. Horn was a very senior employee of uh, Guilford Motors. उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया था गिलफोर्ड मोटर ने कि आप रिटायरमेंट के बाद या जब भी आप जॉब छोड़ के जाएंगे आप सिमिलर लाइन ऑफ बिजनेस में आप एंटर नहीं कर सकते। तो हॉर्ने ने क्या किया, अपने वाइफ के नाम से बिजनेस स्टार्ट किया और पूरा बिजनेस खुद रन करता था और वो गिलफोर्ड मोटर के खिलाफ चल रहा था। तो गिलफोर्ड मोटर ने मिस्टर हॉर्ने के ऊपर केस कर दिया और कहा कि आप ये बिजनेस नहीं कर सकते बिकॉज ये कंपनी जो पूरा अपने फॉर्म किया है ये फ्रॉडुलेंट और इम्प्रॉपर कंडक्ट के लिए फॉर्म किया है, to defeat the provision of law and defeat the provision of our agreement आपने ये कंपनी फॉर्म किया है, this should not be allowed. Law held that yes, Guilford Motor is correct, Mr. Horne was wrong in opening a company and it should not be allowed. So इन पांच केसेस में कॉर्पोरेट विल आराम से लिफ्ट की जा सकती है। ये देखते हैं what are the classes of companies. <clears throat> Now there are there are different classes of companies. The growth of the Companies Act and the economy in the world has brought need of various types of company. Now on the basis of liability, company can be of three types: company limited by share, company limited by guarantee and unlimited company. What do you mean by company limited by shares? ऐसी कंपनी जिसके share capital is broken down into various different shares. For example आपका टोटल शेयर कैपिटल है वन लाख का, डिवाइडेड इनटू टेन थाउजेंड शेयर्स, तो क्या होगा, टेन थाउजेंड शेयर्स जब आपके रहेंगे उनका जो फेस वैल्यू रहेगा it will equal to one lakh और ten lakh, whatever is your. सिर्फ एग्जाम्पल अगर वन लाख है तो टेन थाउजेंड शेयर्स कितना होगा बेटा, इंटू टेन रुपीज, अगर टेन लाख है तो हंड्रेड रुपीज। इस तरह से आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ब्रेक डाउन करेंगे। तो यहाँ पर क्या होता है ना, आपके पास एक एक शेयर होता है, हर एक मेंबर के पास शेयर होता है, एक रहेंगे, दो रहेंगे, कितने भी रहेंगे। तो इन लोगों की लाइबिलिटी हमेशा लिमिटेड होती है up to the unpaid value of share if any. For example अगर सौ रुपए का शेयर है, आपने अस्सी रुपए अभी तक कंपनी को पे किया, बीस रुपए अभी तक कंपनी को पे नहीं किया, और अगर कंपनी लिक्विडेशन में जाती है तो आपसे मैक्स ट्वेंटी रुपीज ही क्लेम किया जा, जा सकता है, उससे ऊपर नहीं।
<clears throat> तो in no case your liability will cross surpass the unpaid value of share. फिर होता है company limited by guarantee. Company limited by guarantee मतलब ऐसी कंपनी जिसमें बनाते वक्त तो शेयर कैपिटल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, बट मेंबर्स ने यहाँ पे एग्री किया है that they will contribute a specific amount as has been written in the memorandum in the event of winding up of the company to the charges of you know winding up और for the assets of the company. यानी इस केस में इट इज क्लियर, इस केस में it is clear that uh, uh, no, the, that it does not uh, the, the guarantee company does not raise its initial working funds from the members. ठीक है, तो ये कंपनी कब यूजफुल होगी? जब वर्किंग फंड्स आपको जरूरी नहीं है, है ना। फॉर एग्जांपल आप एंडोमेंट फीस पे चल रहे हो, चार्जेस पे चल रहे हो, डोनेशन पे चल रहे हो, तो आपको खुद से अपने वर्किंग कैपिटल फंड की जरूरत नहीं है, तो आप गारंटी वाली कंपनी भी ओपन कर सकते हैं। ठीक है, now the common feature between guarantee company and the company having share capital are legal personality and limited liability. In the latter case, members' liability is limited by an amount remaining unpaid on the share which each member holds. Both of them have to state in their memorandum that the company's liability is limited. The point of distinction between these two types of companies that former case the members may be called upon to discharge their liability only after the commencement of the winding up and only subject to certain condition. But in latter case, they may be called upon to do so at any time, either during the company's lifetime or during its winding. Company limited by guarantee के केस में जब कंपनी वाइंडिंग अप चालू हो जाएगा तब आप उनसे पैसा मांग सकते हो, लेकिन अगर कंपनी लिमिटेड बाय शेयर है तो आप उनसे अनपेड वैल्यू कभी भी मंगा सकते हो, वो चाहे कंपनी लिक्विडेशन में हो या चाहे ना हो, आप उनसे कॉल अप कर सकते हो पैसा। लेकिन गारंटी के केस में आप पैसा तभी कॉल करेंगे जब कंपनी लिक्विडेशन में चली जाए। फिर हुआ था अगर आपके पास company limited by guarantee not having share capital है तो आप ऐसा कोई एक्ट नहीं कर सकते जिससे कि आप कंपनी का जो डिविजिबल प्रॉफिट है वो नॉन मेंबर्स के साथ शेयर कर रहे हो। ठीक है, and Supreme Court also laid down that right of a guarantee company to refuse to accept the transfer of members of his interest in the company is on a different footing than that of a company limited by share. एक कंपनी लिमिटेड बाय शेयर में आप अपने शेयर्स कभी भी किसी को बेच सकते हो, लेकिन कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी में आप अपना राइट और इंटरेस्ट किसी को आंखें बंद करके नहीं बेच सकते, बिकॉज वो गारंटी अमाउंट एक लाइबिलिटी है। तो, तो अगर अनिल अंबानी या मुकेश अंबानी ने ये लाइबिलिटी किसी रैंडम पर्सन को दे दी तो ज़रूरी नहीं है कि वो random person guarantee amount pay कर पाएगा। ठीक है, तो कंपनी में refuse to transfer such right, लेकिन शेयर के केस में company will not usually refuse the transfer of the share. ठीक है, तो ये ध्यान रखना।
फिर आता है अनलिमिटेड कंपनी। अनलिमिटेड कंपनी में basically there is no limit on the liability of the members, और कंपनी की जो भी लाइबिलिटी रहेगी वो मेंबर्स की हो जाएगी। And, uh, in this case, uh, the liability ceases when the person ceases to be a member. Liability her time unlimited नहीं होती, लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है जब कंपनी वाइंडिंग अप शुरू कर देती है। And members can be called to contribute only in the event, in the event of winding up of the company. Liability of each member extends to the amount of liability of the company. However, you can claim contribution from other members as well. फिर आता है one person company. Now what is a one person company? Only one member is required to incorporate a one person company. No minimum paid up share capital required. OPC shall indicate a name of a nominee who shall be the member in the case of death of the uh, member of the company. Uh, that nominee से आपको प्रायर रिटन कंसेंट लेना पड़ेगा इन द प्रिस्क्राइब फॉर्म और वो आरओसी के पास जमा करना पड़ेगा। आप नॉमिनी uh, अपना प्रायर रिटन कंसेंट जब चाहे विड्रॉ कर सकता है। मेंबर जब चाहे अपने ओपीसी के नॉमिनी को चेंज कर सकता है, उसको सिर्फ इंटीमेट करना है आरओसी को, and such change will not be called as alteration of memorandum. एक नेचुरल पर्सन जो इंडियन सिटीजन है वो चाहे रेसिडेंट ऑफ इंडिया हो या ना हो, मतलब any person who stayed in India for not less than 120 days during immediately preceding one financial year can become a member and can incorporate an OPC or can be a nominee of an OPC. No person shall be eligible to incorporate more than one OPC or become nominee of more than one such, one such company. Where a natural person being a member of OPC in accordance with this rule becomes a member of another such company by virtue of his being a nominee in that one person company, such person shall meet the eligibility criteria specified in sub-rule 2 within a period of 180 days. No minor shall become member or nominee of the OPC or can hold share with beneficial interest. Uh, फिर इसके अलावा company can not be incorporated और converted into section 8 company. दो आप नॉर्मल पब्लिक और प्राइवेट कंपनी में कन्वर्ट हो सकते हो। आप एनबीएफआई वाले एक्टिविटीज़ नहीं कर सकते, आप दूसरे कंपनी के शेयर्स भी सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। अगर आपने कोई भी ये लॉ तोड़ा तो आपको ten thousand rupees and further fine of one thousand per day after first आप पे अप्लाई हो जाएगा। याद रहे, कन्वर्जन ऑफ ओपीसी के पॉइंट अगर आपके अगर आप ओल्ड बुक से पढ़ रहे हो तो आपके बुक में आपको मिलेंगे। वो कन्वर्जन वाले पॉइंट अब अमेंडमेंट के बाद हटा दिए गए तो उसको मत पढ़ा, उसको काट दो, ठीक है। फिर आता है section 2 clause 68, private company. What is a private company? It restricts the transfer of its shares and except in case of one person company, limits the number of members to 200. Uh, joint holders will be calculated as 1. Person who are in employment and person who have formerly been in employment were members while they were in employment and continued with the employment इन लोगों को आप will not be counted in the number of members. And it also prohibits the invitation to public. Now what do you mean by small company? Small company, section 2 clause 85 बोलता है, means any company other than a public company having a paid up share capital which does not exceed 50 lakh to such higher amount as may be prescribed, which shall not be more than 10 crores. And what is the amount prescribed? The amount prescribed is कितना? Rupees 2 crores.
and turnover of which as per last profit and loss account does not exceed 2 crores or such higher amount as may prescribed, which shall not be more than 100 crores. And what is the amount prescribed? 20 crores. तो एग्जाम में हमको क्या देखना है, 2 crores और 20 crores for this year. तो अगर आपने ऐसे कोई कंपनी देखी जिसका paid up share capital does not exceed 2 crore and turnover does not exceed 20 crore, तब ऐसी प्राइवेट कंपनी को आप स्मॉल कंपनी बोल सकते हैं, एक्सेप्ट अगर वो किसी की होल्डिंग और सब्सिडरी कंपनी है या सेक्शन 8 कंपनी है या govern by special act company है, तो आप, अ, स्मॉल कंपनी के बेनिफिट आप नहीं उठा सकते। ठीक है, यहाँ पे आप लोग इसको चेंज करके 2 करोड़ और 20 करोड़ कर लें। ठीक है, और यहाँ पे एंड है, याद रखना यहाँ पे एंड है। Next, public company. Public company मतलब any company which is not a private company will public company and has minimum paid up share as may prescribed which is never prescribed. एक और बात याद रहे, subsidiary of a public company will be deemed public company. ठीक है, पब्लिक कंपनी मिनिमम नंबर रहेंगे पाँच, अ, सात और मैक्सिमम की नो लिमिट। फिर आता है होल्डिंग एंड सब्सिडरी। अब होल्डिंग एंड सब्सिडरी मतलब क्या? तो, अ, होल्डिंग कंपनी सेक्शन 2 क्लॉज 46 में बताइए, सब्सिडरी कंपनी सेक्शन 2 क्लॉज 87 में, subsidiary company in relation to another company means a company in which the holding company controls the composition of board of directors or exercises control over more than one half of total voting power on its own or together with one or more of its subsidiary companies. Provided that such class or class of holding companies as may be prescribed shall not have layers of subsidiaries beyond such numbers as may be prescribed. For the purpose of this section, a company shall be deemed to be a subsidiary company of the holding company even if the control referred to in subclause 1 or subclause 2 is of another subsidiary company. एक और चीज यहाँ पे बोली है कि subsidiary of a subsidiary will be deemed subsidiary. The composition of board of director मतलब when you control majority or all the of the directors of the company. ठीक है, फिर, uh, you, you are not allowed beyond 2 layers of, uh, subsidiaries. Private company which is subsidiary of public company will also be deemed public company. Associate company मतलब any company which has a significant influence in another. What is significant influence? Significant influence मतलब control over at least 20% of total voting power, and it also includes joint venture. Total voting power, total share capital में paid up equity share capital आते हैं और convertible preference shares आते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं आता। ठीक है, then there is a concept called listed company. इसके अंदर भी अमेंडमेंट है, जरा ध्यान देना। लिस्टेड कंपनी मतलब एनी कंपनी जिसकी securities are listed on any of the recognised stock exchange, provided अगर आपने सेबी की कंसल्टेशन से अगर आपने कुछ स्पेसिफिक सिक्योरिटीज लिस्ट कर रखी है तो आपको हम लिस्टेड कंपनी के डेफिनेशन से हटा देंगे। ठीक है, तो ये बेसिकली उन उन प्राइवेट कंपनीज के लिए है जिन्होंने अपने डेट डिबेंचर लिस्ट करके रखे हैं स्टॉक एक्सचेंज में, तो अभी तक वो लिस्टेड कंपनी की डेफिनेशन में आ जाते थे, बट इस अमेंडमेंट के बाद अब वो लिस्टेड कंपनी के डेफिनेशन में नहीं आएंगे, अब वो लिस्टेड कंपनी के डेफिनेशन में नहीं आएंगे। Now unlisted company means any company other than listed. फिर आता है government company. Section two clause 45 बोलता है that government company means a company in which not less than 51% of the paid up share capital is held by central government or state government or partly by central government or partly by one or more state government, and includes a company which is subsidiary of a government, a public, मतलब basically government company. तो बेसिकली यहाँ पर 51% आपको देखना है और होल्डिंग सब्सिडरी में मोर देन 50 देखना है। तो मैंने आपको ये बनाकर दिया था चार्ट, अगर आपको याद नहीं तो देख लेना। 0 to 19.99 there is no relation, 20 से 50.00 तक there is an associate company, 50.01 से 100% तक there will be holding and subsidiary, holding and subsidiary relation. ठीक है। फिर आता है foreign company, any company which is incorporated outside India, I mean place of business in India and conducting business activity in India very directly और indirectly, physically और electronically are known as foreign company. Section 8 company के लिए आपको लाइसेंस लेना पड़ता है। You are a company which is engage into charitable object like commerce, art, science, sports, education, research, social welfare, religion, charity और प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट। ऐसी कंपनी को अपने प्रॉफिट केवल अपने आ, बोलते ना इस सोशल बेनिफिट की तरफ डालने होता है, अपना प्रमोशन ऑफ ऑब्जेक्ट करना होता है। You can not, you are prohibited from paying dividend to your members. Central government के पास पावर है कि वो आपको आपका आ, बोलते ना कि आपको सेक्शन 8 का लाइसेंस ग्रांट करे और आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं। आपको अपने नाम में से प्राइवेट लिमिटेड और लिमिटेड अब लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा मैं आपको एक और बात बता दूं, आप अपनी जनरल मीटिंग 14 क्लियर डेज में बुला सकते हो इंस्टेड ऑफ 21 क्लियर डेज। आपको minimum number of director, independent director, woman director apply नहीं होता, आपको एनआरसी, सीआरसी, एसआरसी का अप्लाई नहीं होता। Even a partnership firm can become a member in section 8 company. ये सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं अगर एक बार आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से लाइसेंस मिल जाता है तो। लेकिन अगर आपने अपना पैसा अपने प्रमोशन ऑफ ऑब्जेक्ट के अलावा कहीं और लगाया या आपने डिविडेंड डिक्लेयर किया, आपने कोई भी लॉ तोड़ा, तो आपका ये लाइसेंस रिवोक किया जा सकता है, जिसके बाद आपके नाम में लिमिटेड, प्राइवेट लिमिटेड दोबारा लगा दिया जाएगा। और सेंट्रल गवर्नमेंट आपको अमलगमेट कर सकती है with another company having similar object, और अगर उनको अनदर कंपनी नहीं मिलती हैविंग सिमिलर ऑब्जेक्ट, इन इस केस में आपको डिसोल्यूशन भी कराया जा सकता है। और डिसोल्यूशन के बाद भी जो पैसा आपके पास बचता है वो इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड का एक बैलेंस है, उसमें ट्रांसफर होता है। लेकिन ये आपके सिलेबस में नहीं है, सीए इंटरमीडिएट के सिलेबस में आपको रखना है, तो आप याद रख सकते हैं, नहीं तो मत रखो। Penalty and punishment for contravention. If a company makes any default, आपको पता है company will be fined with you know 10 lakh to 1 crore and director will be fined with 25,000 to 25 lakh. और अगर आपने फ्रॉडलेंट पर्पज से कोई काम किया देन 447।
डॉर्मेंट कंपनी के केस में, डॉर्मेंट कंपनी मतलब जब कंपनी आप फ्यूचर प्रोजेक्ट के लिए या सिर्फ असेट होल्ड करने के लिए, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होल्ड करने के लिए बनाते हो, having no significant accounting transaction, या कोई इनएक्टिव कंपनी है, तो ऐसी कंपनी आरओसी के पास अप्लाई कर सकती है अपने आप को डॉर्मेंट कंपनी का स्टेटस दिलाने। इनएक्टिव कंपनी का मतलब है any company not carrying on business और ऑपरेशन और has not made any significant accounting transaction during last two financial year और has not filed the financial statement and annual return during last two financial year, आप अप्लाई कर सकते हो to be called as dormant company. Significant accounting transaction का मतलब होता है कि भाई other than the four given below, other than payment of fees, payment, uh, to make to fulfill the requirement of the act, allotment to fulfill the requirement of the act and payment for maintenance. ये छोड़ के अगर आप कुछ एक्सपेंस कर रहे हो, कुछ ex-, uh, खर्चा कर रहे हो, कुछ ट्रांजैक्शन कर रहे हो, that may be called as significant, but ये चार चीजें सिग्निफिकेंट में नहीं आती। Then Nidhi company. Nidhi company is a mutual benefit society. It's a company form for you know, uh, बोलते हैं ना चिट फंड जैसा होता है for mutual benefit. PFIs are government companies but with, uh, you know, having only finance infrastructure in mind. For example, LIC, IDFC, UTI, है ना, ये सारे they are all PFIs. यहाँ पर भी वही है कि PFI में 51% should be held by CG और SG, और आपको एक सेपरेट एक्ट से आपको एस्टैब्लिश होना पड़ेगा। Then what are the mode of incorporation of company? Seven, there are seven steps for incorporation of the company. There are seven steps in incorporation of company. Step number 1, आपको अपने MOA और AOA देना पड़ेगा, ठीक है। स्टेप नंबर 2, आपको डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। डिक्लेरेशन किससे लेंगे आप? Person who is engaged in the formation of the company and person named in the company article as directors. क्या बोलोगे आप? That all the requirement of this act which are precedent और incidental to, uh, incorporation are complied with. फिर एक और डिक्लेरेशन, ये डिक्लेरेशन लूंगा सब्सक्राइबर से और डायरेक्टर से। क्या तीन चीजें? They not convicted with respect to any offense with respect to promotion, formation and management of the company, not been found guilty with respect to fraud, misfeasance or breach of duty with respect to Companies Act during last 5 years, and last, all the information is true and fair and correct as per their view and knowledge. इसके बाद मैं आपसे लूंगा एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस और फिर तीन पर्टिकुलर। पहला पर्टिकुलर सब्सक्राइबर से name including surname, family name, residential address, nationality, proof of identity etcetera. फिर सेम पर्टिकुलर लूंगा डायरेक्टर से, एक एक्स्ट्रा लूंगा वो है डिन नंबर। सेम पर्टिकुलर लूंगा मैं, अ, डायरेक्टर से, इस बार मैं उनका नाम पता एड्रेस दोबारा नहीं पूछूंगा, इस बार मैं उनसे बोलूंगा आप इंटरेस्टेड अगर हो किसी और फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में तो हमको बता दो, ठीक है। और ये सारे डिक्लेरेशन उन लोगों को नहीं देने जो प्रोफेशनल कैपेसिटी पे यहाँ पे एंगेज है। अगर आप कंपनी बनाना चाहते हो तो आपको प्रमोटर कहा जाएगा। आ, आ, प्रमोटर कौन होते हैं? जिनका नाम लिखा है प्रोस्पेक्टस में, एनुअल रिटर्न में, या जो कंट्रोल करते हैं एफर्ट्स ऑफ द कंपनी, या जिनके एडवाइस डायरेक्शन इंस्ट्रक्शन पे board of directors are accustomed to act, they will be called as promoters. तो ये प्रमोटर्स होंगे जो कंपनी की प्रोसेस फुल, फुलफिल करके कंपनी इनकॉर्पोरेट करेंगे। प्राइवेट कंपनी के इसमें मिनिमम, मिनिमम 2 नंबर मेंबर्स लगते हैं, पब्लिक के केस में मिनिमम 7 और 1 पर्सन कंपनी के केस में मिनिमम 1 मेंबर आपको लगता है।
फिर एक बार आपके सारे डॉक्यूमेंट्स चले गए तो आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिलेगा, आपको एक सिन नंबर मिलेगा। You have to maintain the copies of all the documents indefinitely जब तक कंपनी है। कंपनी बनाते वक्त अगर आपने फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिया तो आपको फोर फोर्टी सेवन में फेंक दिया जाएगा। कंपनी बनाने के बाद हमको पता चला कि फॉल्स इन्फॉर्मेशन देके कंपनी बनी थी, तो कंपनी में जितने भी प्रमोटर, डायरेक्टर, मैनेजर है, जितने भी सब्सक्राइबर है, जितने भी ये लोग हैं, इन लोगों को सबको हम फोर फोर्टी सेवन में फेंक देंगे। What will happen with the company? Tribunal के हाथ हम कंपनी को छोड़ देंगे। Tribunal may take such order for management of the company including the changing the memorandum और आर्टिकल। वो tribunal can direct the liability of members to be unlimited. Tribunal may direct the removal of name of the company from the register. Tribunal may order winding up of the company और he may pass such other order as he may deem fit. कोई भी कुछ भी पास करने से पहले reasonable opportunity of being heard आपको देना पड़ेगा कंपनी को। और please also take into consideration other transactions done by the company so far. Spice form आप M C A dot G O V dot in पे जाकर फिलअप कर सकते हैं। Simplified proforma for incorporating company electronically. Then what happens once the company is registered? जितने भी फीचर्स मैंने आपको बताए, जितने भी कैरेक्टरिस्टिक मैंने आपको कंपनीज के बताए, वो सारे एप्लीकेबल हो जाते हैं। Company is a separate legal entity with unlimited बोलते हैं perpetual succession and artificial judicial person बन जाती है with legal separate legal entity. ये सारे उसके फीचर्स उनको वापस आ जाते हैं। Then classification of capital. Capital can be nominal, authorise और रजिस्टर्ड कैपिटल, जिससे कंपनी बनती है, जिसके ऊपर आप स्टैम्प ड्यूटी पे करते हो। It is the maximum amount with which that a company can raise through public. Issued capital मतलब out of the maximum amount what is issued by the company to general public. फिर out of that issued how much has been subscribed by the public, general public at large. Out of that how much have you called up from the public. Out of that how much has been paid by the public so far, and what is unpaid is calls in arrears. तो फिर आता है shares. Shares basically share is a share in a share capital of a company. Share is a share in a share capital of the company and it include stock. Share बोले तो बहुत बड़ा कंपनी का जो कैपिटल है उसका एक छोटा सा हिस्सा उसको शेयर कहा जाता है। Now share is a movable property, it has to be numbered and there are two types of shares, equity and preference. Equity share मतलब uh, जो नॉर्मल शेयर है कैरिंग नॉर्मल वोटिंग राइट, उसमें भी दो टाइप के होते हैं, प्लेन वेनिला और डिफरेंशियल। प्लेन वेनिला में यूनिफॉर्म वोटिंग राइट होता है, डिफरेंशियल में डिफरेंट वोटिंग राइट है, तो जो आप डिसाइड करेंगे। हालाँकि इंडिया में डिफरेंशियल वोटिंग राइट ज़्यादा इशूड नहीं हुए, सिर्फ कुछ कंपनी जैसे Tata motor, future retail, Jain irrigation, इन लोगों ने डीवीआर इशू किया और उनका कोई मार्केट में सक्सेस नहीं है। फिर आता है preference share. What do mean by preference share? Preference share मतलब इन लोगों को प्रेफरेंस मिलता है with respect to payment of dividend and repayment of capital in case of winding up.
Now there are many types of preference capital, but मैं आपको बता दूं preference capital can also be for example एक पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स होते हैं जिनको उनका खुद का डिविडेंड के अलावा भी बचे हुए प्रॉफिट में डिविडेंड मिलता है, उनको खुद का रिपेमेंट के बाद भी बचे हुए प्रॉफिट में आ, बचा हुआ लिक्विडेशन प्रॉफिट भी उनको मिलता है। तो अगर आप पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर होल्डर हो तो just because you are participating in the balance of the fund after paying preference share, that does not make you equity share, you will still be called as preference share capital. फिर आता है memorandum of association. Memorandum of association is a charter, is the constitution based on which the company is formed. Section 399 of the Companies Act says that the uh, uh, basically there uh, a lot of documents, memorandum, article or uh, resolution, they are public documents. मतलब anyone and everyone dealing with the company is presumed to have knowledge about the company. मतलब हम assume करेंगे कि भाई आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स पढ़ के आए हो। इसी को डॉक्ट्रिन ऑफ कंस्ट्रक्टिव नोटिस भी कहते हैं। नाउ <clears throat> क्योंकि ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है, आप ये पढ़ के आए हो, तो इसका मतलब आप इसके बाहर के कोई काम हमसे मत करो, है ना। हमने आपको फॉर्म बताया, table A B C D E F G H I J K H I J, बराबर एच आई जे तक है। तो ये A B C D E ये मेमोरेंडम के फॉर्म है, F G H I J ये आर्टिकल के फॉर्म है, A B C D E है limited by share, limited by guarantee not having share capital, guarantee having share capital, unlimited not having share capital, unlimited having share capital. और F G H I J है limited by share, limited by guarantee having share capital, guarantee not having share capital, unlimited having share capital, unlimited not having share capital. ये आर्टिकल के फॉर्म से, ये मॉडल फॉर्म से आपको आपके आ, इसमें दे रखे हैं, किसमें, शेड्यूल में दे रखे Companies Act. फिर सब, फिर आता है नेम क्लॉज। नेम क्लॉज का मतलब क्या होता है? नेम क्लॉज का मतलब होता है, मतलब there are five clauses in memorandum, name, address, object, liability, capital. क्या क्या है बेटा, एक बार देखो, name, address, liability और name, address, object, liability, capital. Name clause बताता है कि what are, what you are, आपका नाम क्या है, whether you are a private company, public company, OPC, small company, government company, section 8 company. अगर आप प्राइवेट पब्लिक हो तो आपको प्राइवेट लिमिटेड, पब्लिक लिमिटेड लगाना है। सेक्शन 8 कंपनी को कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है। इनफैक्ट वो कुछ वर्ड्स यूज कर सकते हैं जैसे foundation, forum, association, federation, chamber, confederation, council, electoral trust etcetera. Government company को लिमिटेड लगाना पड़ेगा, वन परसेंट कंपनी को ओपीसी लिमिटेड लगाना पड़ेगा, आईएफएससी कंपनीज को IFSC limited, public limited, private limited लगाना पड़ेगा।
देन आता है आपका डोमिसाइल क्लॉज, रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज। यहाँ पे आपको सिर्फ अपना स्टेट बताना है जिस स्टेट में आपका रजिस्टर्ड ऑफिस सिचुएटेड रहेगा। फिर आता है ऑब्जेक्ट क्लॉज। ऑब्जेक्ट क्लॉज में आपको बताना है कि क्या काम करने के लिए आपने ऑब्जेक्ट से, किस ऑब्जेक्ट से आपने कंपनी बनाई है। You can, if you are, if you have change your object, please change your name within 6 months. Okay, then liability clause कि भाई आप कौन से टाइप की कंपनी में, लिमिटेड बाय शेयर, गारंटी या अनलिमिटेड। आपको बताना है कि अगर आप लिमिटेड बाय शेयर हो तो लिमिटेड बाय शेयर बताओ, गारंटी हो तो गारंटी किसने कितनी दी है बताओ, असेट में कितना कंट्रीब्यूट करोगे, कॉस्ट में कितना वो बताओ। फिर आता है कैपिटल क्लॉज, ये बताता है कि आपके टोटल नॉमिनल कैपिटल कितना है divided in how many shares. फिर उसी के अंदर एक एसोसिएशन क्लॉज होता है, वो बोलता है कितने शेयर कितने सब्सक्राइबर ने सब्सक्राइब किए हुए। ओपीसी के केस में आपको नॉमिनी अलग से बताना पड़ेगा और memorandum will be printed, signed और विटनेस के सामने आपको इसमें साइन करना पड़ेगा। Now minor can not be you know a part of the formation of the company, वो ही can not be a subscriber to the memorandum. फिर आता है डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रावायरस। जैसे मैंने आपको कहा कि सेक्शन 319 कहता है बहुत सारे डॉक्यूमेंट पब्लिक डॉक्यूमेंट होता है, any and every person dealing with the company will be presumed to have knowledge of the powers of the company. तो any power done with beyond the object clause of the company will be ultra vires the company and hence null and void. For example, अब अगर आप आइसक्रीम मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो, आपसे मैं बिजनेस करने आया हूँ तो मैं आपसे आइसक्रीम के रिलेटेड बिजनेस करूंगा, मैं आपके शूज़ मैन्युफैक्चरिंग वाले बिजनेस में आपसे नहीं करूंगा। और अगर मैं कर भी रहा हूँ तो मैं अपने रिस्क पे कर रहा हूँ, बिकॉज आप अपने आपके मतलब आई एम आउटसाइडर, तो मैंने आपके डॉक्यूमेंट्स पड़े रहने चाहिए और मैं आपसे बाद में ये पैसा क्लेम नहीं कर पाऊँगा। तो डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रावायरस बहुत सिंपल है, ये कहता है कि भाई लेवल होते हैं, एक लाइन होती है मेमोरेंडम आर्टिकल की, एक होती है मेमोरेंडम की। Any act done here is valid, any act done here which is intra vires the company but ultra vires the director, ये वॉइड है लेकिन ये रेटिफाई किया जा सकता है। कैसे रेटिफाई करोगे? एस आर एट जी एम से। Any act done which is beyond the MOA is void and it cannot be ratified even with unanimous resolution at general meeting. So this is ultra vires and void, आप इसको ठीक नहीं कर सकते। हालांकि अब ये एप्लीकेबल नहीं है, now even MOA can be altered, but that is a tale for CA intermediate. Ashbury railway carriage versus iron company में आपको बताया था कि उसके एओ में लिखा था जनरल कॉन्ट्रैक्टर। लॉ ने कहा जनरल कॉन्ट्रैक्टर मतलब पूरी दुनिया के काम नहीं अलाउ करेंगे हम आपको, आपका मैकेनिकल इंजीनियर से रिलेटेड जनरल कॉन्ट्रैक्टर हम आपको देखेंगे। ओके, एंड हेंस ये केस में उन्होंने कहा कि this was ultra vires and can not be claimed. So any act which is formed which is you know beyond the directors can be ratified by SR at GM, but any act which is ultra vires the company cannot be ratified. Please understand that.
Then there is article of association. Article of association जो होता है ना, ये, ये होता है, मतलब ये आपका मैनेजमेंट देखता है। These are the rules and regulations जो internal affairs of the company manage करते हैं। इसमें कंपनी के रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस होते हैं, एडिशनल मैटर्स होते हैं। इसमें आप एंट्रेंचमेंट कर सकते हो। एंट्रेंचमेंट का मतलब होता है to make something more difficult और स्ट्रिक्ट, करेक्ट। तो एंट्रेंचमेंट करना मतलब कि भाई अगर लॉ बोलता है ओ आर से काम चल जाएगा, आप बोलोगे नहीं एस आर चाहिए। लॉ कहता है एस आर से काम चल जाएगा, आप बोलोगे यू आर चाहिए। तो चीज़ों को और स्ट्रिक्ट करना, डिफिकल्ट करना, इसको बोलते हैं एंट्रेंचमेंट। आप दो जगह से कर सकते हो, एक during the formation of the company आप एंट्रेंचमेंट कर सकते हो, या आफ्टर इनकॉर्पोरेशन भी आप कर सकते हो। आफ्टर इनकॉर्पोरेशन में पब्लिक कंपनी को S R at G M pass करना पड़ेगा और प्राइवेट कंपनी को U R at G M pass करना पड़ेगा फॉर एंट्रेंचमेंट। जो भी एंट्रेंचमेंट करेंगे आर ओ सी को इंटीमेट करिए। Form for article is F G H I J and model articles will be auto auto updated. जैसे अगर आपने एफ ले लिया है, जब भी लॉ चेंज होगा ऑटोमेटिकली आपका भी ए चेंज हो जाएगा। सर मेमोरेंडम आपके और बाहर कंपनी और बाहर वालों का रिलेशन स्टैब्लिश करता है, आर्टिकल कंपनी के अंदर रिलेशन स्टैब्लिश करता है, है ना। अल्ट्रेशन मेमोरेंडम का मुश्किल है, ऑलमोस्ट मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। आर्टिकल का अल्ट्रेशन बहुत आसानी से हो जाएगा। मेमोरेंडम के खिलाफ अगर आप जाते हो तो वॉइड है, अल्ट्रा वायर्स है, कैन नॉट बी रेटिफाइड। लेकिन मेमोरेंडम सॉरी मेमोरेंडम के खिलाफ अगर आप जाते हो तो ये अल्ट्रा वायर्स है, वॉइड है, कैन नॉट बी रेटिफाइड। लेकिन अगर आप आर्टिकल के खिलाफ जाते हो तो it can be ratified by S R at G. फिर आता है doctrine of indoor management. Doctrine of indoor management कहता है, उसके समझने से पहले आपको डॉक्ट्रिन ऑफ कंस्ट्रक्टिव नोटिस समझना पड़ेगा, जो कहता है that any person dealing with the company is presumed to have read the documents belonging to the company and has understood them in their true meaning. मतलब भले ही आपने पढ़ा हो नहीं पढ़ा हो मुझे नहीं पता, लेकिन अगर आप मेरे से डील करने आ रहे हो तो मैं अज्यूम करूंगा कि आपने मेरा मेमोरेंडम, आर्टिकल, रूल्स, रेगुलेशंस सारे S R G O R आप पढ़ के आए हो, ठीक है। और अगर आ, ये क्या होता है ना, basically doctrine of constructive notice company को आउटसाइडर से बचाता है। हालांकि इसका बहुत बड़ा एक्सेप्शन है और इसका एक्सेप्शन है डॉक्ट्रिन ऑफ इंडोर मैनेजमेंट, जिसको आप टर्कवेंट रूल के नाम से भी जानते हो because of Royal British Bank versus Turquand. Royal British Bank और टर्कवेंट के केस में क्या हुआ था, Mister Turquand was appointed as an liquidator of Cameron Coalbrook Steam Coal Swansea Logger and Railway Company Limited. इस केस में company went into liquidation. Company ने 2000 पाउंड का बॉन्ड दिया था रॉयल ब्रिटिश बैंक को, जिसके अगेंस्ट में रॉयल ब्रिटिश बैंक ने उनको क्रेडिट लाइन दी थी। कंपनी लिक्विडेशन में चलेगी तो रॉयल ब्रिटिश बैंक ने 2000 पाउंड को एनकैश करने की कोशिश की, तो लिक्विडेटर बीच में आया और कहा आप इसको एनकैश नहीं कर सकते बिकॉज ये वॉइड है। क्यों वॉइड है? Because this is beyond the company. Company का आर्टिकल कहता है कि अगर आपको बॉन्ड देना है तो डायरेक्टर्स ने एसआर पास करना पड़ेगा जीएम में, और एसआर के अंदर अमाउंट लिखा होना चाहिए। आपने जो एसआर पास करवाया उसमें अमाउंट लिखा नहीं था। तो रॉयल ब्रिटिश बैंक कहता है कि मैं कैसे चेक करता ना, that is not a public document, वो मेरे को चेक करने के लिए नहीं मिला, पर मैंने ये जरूर चेक किया कि भाई रिजोल्यूशन पास हुआ है, अब उसमें आपने इंटरनली नहीं लिखा, ये मेरी गलती नहीं है।
It was decided by the court that Royal British Bank सही है, हम लोग बाहर के लोग हैं तो क्या हम लोग कोई जेम्स बॉन्ड तो है नहीं कि कंपनी के इंटरनल डॉक्यूमेंट्स और इंटरनल अफेयर्स के बीच में घुस जाएंगे। What happens inside the company is company's problem, and outsiders can assume that everything internally has been properly taken care of by the company. So Royal British Bank won the case and 2000 pound के जो बॉन्ड है उसने रियलाइज कर लिया, Turquand lost the case, इसलिए इसको टर्क्वेंट रूल भी कहते हैं। हालांकि ये रूल हर जगह अप्लाई नहीं होता, इसके कुछ एक्सेप्शन है, जैसे कि अगर आपको you yourself have actual and constructive knowledge of irregularity, जैसे कि Howard and patent versus Patent Ivory, खुद डायरेक्टर्स हो आप और आपने खुद कंपनी को डिबेंचर्स इशू किए, जबकि आपको मालूम है कि कंपनी को डिबेंचर्स इशू करवाने के लिए आपको S R at G M pass करना था, आपने नहीं किया, और बाद में आप बोल रहे हो that doctrine of indoor management use कर लेंगे, what happens inside the company's company's own problem. अरे you yourself are the inside person भाई, you yourself are the inside person. Same happened in Morris versus Kenson. आप कंपनी के डायरेक्टर हो, आप अलॉटमेंट ऑफ शेयर वाले मीटिंग में आप खुद बैठे थे और बाद में बोलते हो कि अरे ये अलॉटमेंट कब हुआ हमको पता ही नहीं। तो you can't say that because what happens inside the company is company's own problem and hence you are you can't use doctrine of indoor management. Then you have you could have suspicion of irregularity. For example, Anand Bihari Lal versus Dinshaw and Company. भाई कंपनी का अकाउंटेंट आपको कंपनी की करोड़ों की प्रॉपर्टी बेच रहा है, आपको थोड़ा भी शक नहीं हुआ कि कंपनी का अकाउंटेंट के पास इतनी पावर होती भी है या नहीं? You should have check, आपने चेक नहीं है, आपका प्रॉब्लम है। जैसे Hutton versus Norton Lewis and Willis, common director था, कंपनी ए का लोन कंपनी बी पे कर रही है, आपको चेक नहीं करवाना चाहिए था कि क्यों कंपनी बी मुझे कंपनी ए का लोन पे पे कर रही है, क्या, क्या वो ऑथराइज ट्रांजैक्शन है या नहीं है। यहाँ पर आपको सस्पिशन हो जाना चाहिए था। Hence doctrine of indoor management does not apply in this case as well. फिर आता है फॉर्जरी। फॉर्जरी के केस में doctrine of indoor management again नहीं अप्लाई होता। भाई फॉर्जरी का केस आया था Ruben versus Great Fingal Consolidated. यार यहाँ पे शेयर सर्टिफिकेट पे कंपनी सेक्रेटरी ने कंपनी के स्टैंप मारा, सील मारा और डायरेक्टर का साइन फोर्ज कर दिया। मिस्टर रूबन गए शेयर सर्टिफिकेट अपने नाम पे ट्रांसफर कराने, तो कंपनी ने कहा कि शेयर सर्टिफिकेट फेक है। रूबन ने कहा इस पे आपका साइन है, आपके डायरेक्टर्स का साइन है, आपके कंपनी सेक्रेटरी का साइन है, ऑफिशियल स्टैंप है, ये फेक नहीं है। बाद में पता चला कि कंपनी सेक्रेटरी फ्रॉडलेंट एक्टिविटी कर रहा था और उसने डायरेक्टर्स का साइन फेक फॉर्ज किया। In this case, law held that we the, we cannot use doctrine of indoor management to make illegal things into legal things. Hence, doctrine of indoor management will not apply in this case. And with this, we have successfully completed the revision of Companies Act 2013 in uh, somewhere around 1 hour 54 minutes. तो अगर आपको क्लास पसंद आई है, don't forget to buy plus using referral code C Adarsh. Live class, weekly test, structure course, unlimited access मिलेगा। Personalize guidance, study plan, test analysis, expert guidance और स्टडी मटेरियल भी आपको मिल जाएगा। Please download Unacademy learning app. It's a free app which can be downloaded. Go for plus. You have multiple options, 3, 6, 12, 24 month. Select the best alternative and don't forget to select the C Adarsh code. Iconic में 6 month, 12 month, 24 month है। सी आदर्श यूज करने से मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिलेगा। uh, इसके अलावा प्लस और आइकॉनिक का कॉम्बो भी अवेलेबल है, उसको भी चेकआउट कर लेना। और ये सारे बेनिफिट्स अभी अवेलेबल है। 12 plus 2, 12 plus 2 plus 24 plus. Don't forget to follow me. Link is in the description of this video. Thank you very much. God bless you. Lots of love. Take care and I'll see you in the next one. Bye bye.